Hello Doctors, ये मेरे यानी DOCTOR SAMEEN MANSURI के metaphorical meaning of mind rubrics का Twenty Seventh video है। इस वीडियो का rubric ANXIETY About Health especially during climacteric period doctor Kent की रेपर्टरी में दिया गया है और इसमें सिर्फ SILICEA TERRA दवाई दी गई है। ANXIETY, इसमें व्यक्ति किसी बात को लेकर परेशानी, चिंता या घबराहट महसूस करता है क्योंकि पेशेंट को ये पता नहीं होता है कि उस बात का क्या नतीजा या परिणाम निकलने वाला है। मतलब उस बात का आउटकम अनिश्चित या अनसर्टन होता है और इसलिए पेशेंट यही सोचकर कि क्या पता क्या होगा, अनईजीनेस महसूस करता रहता है। Health, इस शब्द का मतलब है सेहत या तंदुरुस्ती, जो एक इंसान के वेलबींग का प्रतीक होता है। हेल्दी इंसान बीमारी से मुक्त होने के साथ-साथ एक फिजिकली और मेंटली बैलेंस्ड स्टेट में होता है। एस्पेशली, इस शब्द का मतलब है किसी ख़ास मौके पर या किसी स्पेशल व्यक्ति के लिए किया गया काम या कही गई बात। इसी तरह जब कोई फीलिंग ज़रूरत से ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ एक्सप्रेस की जाती है तब भी ये शब्द इस्तेमाल किया जाता है। Climacteric period versus menopause, नई रेपर्टरीज ने यही rubric इस तरह से दिया है, ANXIETY about her own health during menopause. Climacteric और मेनोपॉज, इन शब्दों को अक्सर एक दूसरे के बदले में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन सिनोनिमस समझे जाने के बावजूद भी इन दोनों वर्ड्स में एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। Climacteric period, climacteric period के समय एक महिला जिसे अब तक मेंसेस रेगुलरली हर महीने आते रहे थे, उसके पीरियड्स में ब्लीडिंग की क्वांटिटी और ड्यूरेशन पहले के मुकाबले में इरेगुलर हो जाती है। मतलब या तो पीरियड्स में पहले से ज़्यादा या कम खून जाता है या मेंसेस पहले से ज़्यादा या कम दिनों के लिए रहते हैं। ये चेंजेस यूजुअली एक महिला में 40 से 45 साल की उम्र होने पर शुरू हो जाते हैं। इस एज में हार्मोनल लेवल्स चेंज होने से ओवेरियन फंक्शन धीरे-धीरे कम होने लग जाता है। इसलिए अब उस महिला की रिप्रोडक्टिव एबिलिटी यानी बच्चे पैदा करने की क्षमता पर भी असर पड़ना शुरू हो जाता है। मेंसेस आने के कारण इस औरत के प्रेग्नेंट होने की पॉसिबिलिटी ख़त्म नहीं होती, लेकिन कम ज़रूर हो जाती है।
मेनोपॉज। Climacteric period से जो हार्मोनल और ओवेरियन चेंजेस शुरू होते हैं, उनका एंड रिजल्ट मेनोपॉज होता है। क्लाइमैक्सिस में महिला को इरेगुलर ही सही, लेकिन मेंसेस आते हैं, लेकिन मेनोपॉज में पीरियड्स पूरी तरह से और परमानेंटली बंद हो जाते हैं, जिसके कारण अब ये महिला खुद से बच्चे पैदा नहीं कर सकती। मेनोपॉजल फीमेल का ओवेरियन फंक्शन पूरी तरह से बंद हो जाता है, इसलिए यदि वो माँ बनना चाहती है तो उसे किसी दूसरी महिला के ओवम की ज़रूरत पड़ेगी। सो टू समराइज, जब मेंसेस रेगुलर होते हैं तब पेशेंट में रिप्रोडक्टिव एबिलिटी नॉर्मल होती है। जब 40 से 45 साल की उम्र में Climacteric Period शुरू होता है तब मेंसेस इरेगुलर हो जाते हैं और रिप्रोडक्टिव एबिलिटी कम होने लगती है। फाइनली मेनोपॉज, जिसे चेंज ऑफ लाइफ भी कहा जाता है, उसके आने पर मेंसेस पूरी तरह से आना बंद हो जाते हैं और महिला में नेचुरल रिप्रोडक्टिव एबिलिटी नहीं रहती। तो ANXIETY About Health specially during climacteric period का लिटरल मीनिंग ये है कि SILICEA पेशेंट को अपनी सेहत की चिंता तो हमेशा लगी रहती है, लेकिन जब उसे पता चलता है कि उसके मेंसेस इरेगुलर हो गए हैं और आने वाले समय में पीरियड्स पूरी तरह से और परमानेंटली बंद होने वाले हैं, तो वो और ज़्यादा परेशान हो जाती है कि अब उसका क्या होगा। लेकिन इस rubric का मेटाफोरिकल मीनिंग ये है कि जब SILICEA पेशेंट को पता चलता है कि उसके काम करने की एबिलिटी कम होती जा रही है और फ्यूचर में वो अपने आप कोई काम नहीं कर पाने की स्थिति में पहुंचने वाला है, तब पेशेंट अपनी सेहत को लेकर फिक्र करने लगता है। एग्जाम्पल वन, 40 साल की शादीशुदा महिला अपने पति के साथ आई और बोली कि वो पहले बच्चे के बाद दूसरे चाइल्ड के लिए कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब तक इलाज कराने के बावजूद वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाई है। फिर पेशेंट बोली कि जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ रही है उसे टेंशन हो रही है कि बच्चा पैदा होने की उम्मीद भी कम हो रही है, इसलिए वो परेशान रहती है कि अगर वो प्रेग्नेंट हो भी गई तो इसका उसकी अपनी सेहत पर क्या असर पड़ेगा। पेशेंट की डॉक्टर ने भी बताया कि अक्सर एडवांस्ड एज में प्रेगनेंसी होने पर औरत को बहुत सारी प्रॉब्लम्स और कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, इसलिए ये महिला चिंता कर रही है कि ऐसे में उसका क्या हाल होगा। साथ ही जब उसके मेंसेस पूरी तरह से बंद हो जाएंगे तब इस बात से उसकी सेहत का जाने क्या होगा। उस वक्त तो वो अपने सगे बच्चों की माँ बन ही नहीं सकती ना।
इस पर पेशेंट का पति बोला, डॉक्टर दरअसल पेशेंट पर बेटा पैदा करने का बहुत प्रेशर है। हमें एक बेटी है, लेकिन मेरी माँ को वंश आगे बढ़ाने के लिए वारिस चाहिए, इसलिए वो पेशेंट को दोष देती रहती है। इस पर पेशेंट बोली कि डॉक्टर, सास के बर्ताव से लगता है कि वो पेशेंट की जान की दुश्मन है और उसकी सास पोते के पैदा होने पर ही पेशेंट का पीछा छोड़ेगी, वरना पेशेंट की जान लेकर ही मानेगी। लेकिन जब पेशेंट का पति पेशेंट की तरफ से सास को समझाता है कि बहू को इस प्रॉब्लम के लिए परेशान करना गलत है और ऐसा नहीं करना चाहिए, तो इससे पेशेंट को बहुत अच्छा लगता है कि कोई हो ना हो, पति तो पेशेंट के साथ है। फिर पेशेंट बोली कि जब इस इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम पर कोई उसे ये कहता है कि फ़िक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा, तब पेशेंट अपसेट हो जाती है और कहती है कि ये क्या कह रहे हो, प्रॉब्लम्स क्या अपने आप सॉल्व हो जाती हैं? इतना ही है तो जाकर सासू माँ को समझाओ कि बहू को परेशान करना बंद करे। इसी तरह पेशेंट पहले बहुत धार्मिक थी और सत्संग रेगुलरली अटेंड करती थी, लेकिन इस इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम के ना ठीक होने पर उसका इन सब रिलीजियस फंक्शंस में जाने का मन ही नहीं करता। अब तो उसे यही लगता है कि भाड़ में जाए ये प्रवचन, इन पर ध्यान देने से अच्छा है कि पलंग पर आराम से लेटे रहो, क्योंकि ये सत्संग में जाओ या ना जाओ क्या फ़र्क पड़ता है। और अब तो सचमुच सारा दिन बस बिस्तर में पड़े रहने का ही मन करता है। फाइनली पेशेंट बोली, डॉक्टर यदि आप इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं तो ही ये केस आप अपने हाथ में लीजिए। दरअसल हम कई डॉक्टर्स से इलाज करवाकर थक गए हैं, इसलिए आपके पास इस प्रॉब्लम की दवा है तो दीजिए, नहीं तो खुद का और हमारा टाइम वेस्ट मत कीजिए। तो इस केस में पेशेंट 40 प्लस है और इसलिए अब उसे अपनी एज के साथ मेंसेस में आने वाले चेंजेस यानी Climacteric Period के कारण खुद की फिक्र होने लगी है। इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम और प्रेगनेंसी से ज़्यादा पेशेंट को इस बात की चिंता सता रही है कि उसकी खुद की सेहत आगे कैसी होगी। इसलिए ये rubric है ANXIETY About Health especially during climacteric period. Patient के अनुसार उसकी सास एक शत्रु है जो पेशेंट का पीछा वारिस के पैदा होने पर या पेशेंट की जान लेने पर ही छोड़ेगी। इसलिए ये rubric है DELUSIONS being Pursued By Enemies. जब पेशेंट का पति पेशेंट की तरफ से बात करता है यानी पेशेंट को सपोर्ट करता है तो पेशेंट अच्छा महसूस करती है। इसलिए ये rubric है HOLDING Or Being Held Ameliorates. किसी भी तरीके का दिलासा देना पेशेंट को अपसेट कर देता है, इसलिए ये rubric है CONSOLATION Aggravates.
पेशेंट जो पहले रिलीजियस थी, अब धार्मिक फंक्शंस पर ध्यान देने की बजाय आराम करना ज़्यादा ज़रूरी समझती है। पेशेंट का ये कहना कि सत्संग जाए भाड़ में उसके लैक ऑफ इंटरेस्ट को दर्शाता है, इसलिए ये rubric है INDIFFERENCE Apathy To His Religion. अब पेशेंट सारा दिन BED में रहना पसंद करती है, इसलिए ये rubric है BED Desires To Remain In. Finally patient ने डॉक्टर को क्लियरली और शार्पली कहा कि वो ये केस सिर्फ तभी लें यदि डॉक्टर इस बीमारी को सफलतापूर्वक ठीक कर सकते हैं, इसलिए ये rubric है SHRIEKING For Help. Example 2, 55 साल का मेल पेशेंट हाथ में छड़ी पकड़े आया और बोला, मुझे आर्थराइटिस की तकलीफ है। फिर पेशेंट बोला, मैं सरकारी ऑफिस में क्लर्क हूँ और अब मेरे रिटायरमेंट में 2-3 साल ही बाकी हैं, लेकिन मुझे टेंशन हो रही है कि जब ये जॉब मेरे पास नहीं होगा तब मेरा क्या होगा। अब तक मेरा घर इसी जॉब की सैलरी से चल रहा था। जब हर महीने मिलने वाली तनख्वाह एकदम से बंद हो जाएगी तब मैं क्या करूँगा। इसी तरह अब तक मैं जैसे तैसे अपने आप घूमता फिरता हूँ, लेकिन अगर इन जोड़ों के दर्द के कारण मैं पूरी तरह डिपेंडेंट हो गया तो फिर मेरा क्या होगा। मुझे तो बस खुद को लेकर इन्हीं बातों की फिक्र लगी रहती है। फिर पेशेंट बोला, डॉक्टर मेरे घर में सिर्फ मेरी मर्जी चलती है, जो मैं कहता हूँ वही होना चाहिए। इसी तरह अगर मुझसे गलती होती भी है तब भी मैं कभी माफ़ी नहीं मांगता। ऐसे ही एक दिन मेरे छोटे भाई के साथ किसी बात पर अनबन हो गई और हमने बात करना बंद कर दिया। माना गलती मेरी थी, लेकिन माफ़ी और मैं कभी नहीं। मेरी वाइफ ने भी मुझे समझाया कि बात करने में क्या हर्ज है और मैं तो बड़ा भाई हूँ जो पिता समान होता है। इस पर मैंने अपनी पत्नी को कहा कि अगर ऐसा है तो फिर मेरे छोटे भाई को आकर मुझसे बात करनी चाहिए ना, मैं क्यों पहले जाकर बात करूं? इसलिए ताकि उसे ये लगे कि देखो बड़े भैया मेरे आगे झुक गए। इसी वजह से बात इतनी बिगड़ गई कि मेरा छोटा भाई घर छोड़कर चला गया। एक्चुअली डॉक्टर मेरे इसी एटीट्यूड के कारण मेरी किसी से जल्दी बनती नहीं है। फिर वाइफ बोली, डॉक्टर जब पेशेंट को दर्द महसूस नहीं होता है तब वो छड़ी के बिना भी चल सकते हैं, लेकिन फिर भी अपने साथ इसे लेकर घूमते हैं।
इस पर पेशेंट बोला, हाँ तो क्या हुआ? डॉक्टर, आप नहीं जानते, छड़ी लेकर चलो तो बस में आगे से चढ़ने को मिलता है। सीनियर सिटीजन्स या हैंडीकैप्ड वाली सीट पर कोई बैठा हो तो वो फट से सीट खाली कर देता है। इसी तरह ट्रेन में दिव्यांगजन के कंपार्टमेंट में बिना भीड़ के ट्रैवल करने को मिलता है। इसलिए मैं हमेशा छड़ी यूज़ करता हूँ। अभी आपके क्लिनिक में भी लंबी लाइन थी, लेकिन मुझे छड़ी के साथ चलता देखकर लोगों ने बैठने की जगह दी, वरना नंबर आने तक मुझे खड़े रहना पड़ता। इस पर वाइफ फिर से बोली, डॉक्टर ये ऐसे ही हैं, इन्हें ड्रिंक्स लेने की आदत है, लेकिन बोलते हैं कि देश में नशाबंदी होनी चाहिए क्योंकि शराब बुरी चीज़ है। जब हम इनसे कहते हैं कि आप खुद ड्रिंक करते हो उसका क्या, तो बोलते हैं हाँ तो शराब दूसरों के लिए बुरी है, मेरे लिए थोड़ी ख़राब है। फिर पेशेंट बोला, डॉक्टर जब ये घुटने में दर्द उठता है तो मेरा मूड ख़राब हो जाता है। बीवी भी कुछ कहती है तो मैं चिढ़ जाता हूँ कि ये इस वक्त मुझसे बात क्यों कर रही है। एक और बात डॉक्टर, आजकल पढ़ते वक्त मैं अक्सर बहुत गलतियाँ करता हूँ। कल ही मैंने पढ़ा कि बिजनेस बहुत विस्की होता है। जब मुझे लगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, तब मैंने फिर से पढ़ा और तब मुझे पता चला कि मैंने गलती से रिस्की को विस्की पढ़ लिया था। फाइनली पेशेंट बोला, वैसे तो इस जॉइंट पेन्स के लिए मैं एलोपैथी लेने का सोच रहा था, लेकिन मुझे पता चला कि इन मेडिसिन्स से एसिडिटी की तकलीफ़ हो जाती है। कम से कम HOMOEOPATHY में ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं होते हैं ना। यही सोचकर मैं आपसे इलाज कराने चला आया। इतना ही नहीं, एलोपैथी में बीमारी जड़ से ख़त्म नहीं होती, लेकिन HOMOEOPATHY में ये मुमकिन है, तो ये इलाज बेहतर हुआ ना। तो इस केस में पेशेंट को क्लर्क के जॉब से रेगुलर इनकम मिल रही है, लेकिन अब उसे रिटायरमेंट के बाद की चिंता सता रही है, क्योंकि तब उसके पास पैसे कमाने का कोई सोर्स नहीं रहेगा। इसे मेटाफोरिकली समझें तो जॉब के ज़रिए हर महीने सैलरी मिलना मेंसेस के समान है, रिटायरमेंट का टाइम नज़दीक आना Climacteric Period की तरह है, और फाइनली जॉब से रिटायर होने पर अर्निंग्स का पूरी तरह और परमानेंटली बंद हो जाना मेनोपॉज जैसा है। साथ ही खुद से चलने फिरने का मतलब है कि पेशेंट अपने आप मैनेज कर पा रहा है, और डिपेंडेंट हो जाने का मतलब है कि जो कुछ पेशेंट खुद से कर सकता है उसे वो खो देगा। ऐसा होने पर पेशेंट को दूसरों पर निर्भर करना पड़ेगा। ये स्टेट ऑफ डिपेंडेंसी और नॉन प्रोडक्टिविटी भी मेनोपॉज जैसी है, जिसमें एक महिला अपने आप माँ नहीं बन सकती और अब उसे प्रेगनेंसी के लिए किसी दूसरी औरत के ओवम की ज़रूरत पड़ेगी।
इन दोनों कारणों से पेशेंट खुद के बारे में सबसे ज़्यादा परेशान है, इसलिए ये rubric है ANXIETY About Health especially during climacteric period. Patient में बहुत अहंकार है, इसलिए वो गलत होने के बावजूद ना अपनी MISTAKES को स्वीकार करता है और ना ही माफ़ी माँगता है। पेशेंट ने खुद ये माना है कि उसके इसी अभिमान के कारण उसका छोटा भाई घर छोड़कर चला गया। मतलब पेशेंट का ये मैं मैं वाला एटीट्यूड ही उसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है, इसलिए ये rubric है AILMENTS From EGOTISM. जब पेशेंट को दर्द महसूस नहीं होता तब वो बिना छड़ी के भी चल सकता है, लेकिन वो इस स्टिक के ज़रिए खुद को दूसरों की नज़रों में बीमार दर्शाता है ताकि उसे पब्लिक प्लेसेस में बैठने की जगह आसानी से मिल जाए, इसलिए ये rubric है FEIGNING Sick. जहाँ एक तरफ पेशेंट अल्कोहल बैन करने की बात कहता है, वहीं दूसरी तरफ वो खुद ड्रिंक्स लेता है। ये पेशेंट का दोगलापन है जिसमें जो बात वो कहता है उसे वो फॉलो नहीं करता, इसलिए ये rubric है HYPOCRISY. दर्द के समय यदि पेशेंट से कोई भी बात करता है तो पेशेंट चिढ़ जाता है, इसलिए ये rubric है IRRITABILITY When Spoken To. Newspaper पढ़ते समय पेशेंट लिखे हुए शब्दों को गलत पढ़ता है और बाद में उसे समझ आता है कि असल वर्ड कुछ और था, इसलिए ये rubric है MISTAKES Making While Reading. Patient homoeopathy और एलोपैथी इन दोनों ट्रीटमेंट्स में कौन सा ज़्यादा फायदेमंद है और कौन सा कम नुकसानदायक है, इन बातों का नापतोल करने के बाद HOMOEOPATHY को सिलेक्ट कर रहा है, इसलिए ये rubric है BARGAINING. FEIGNING Sick और एग्जैजरेट्स हर सिम्टम्स, इन दोनों rubrics के डिफरेंसेस को मैंने अपने प्लमम मेटालिकम वाले वीडियो में एक्सप्लेन किया है। HYPOCRISY rubric का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मैंने अपने फॉस्फोरस वाले वीडियो में दिया है। HYPOCRISY और अफेक्टेशन, इन दोनों rubrics के डिफरेंसेस को मैंने अपने सीपिया वाले वीडियो में एक्सप्लेन किया है। इन तीनों वीडियोस के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं, तो आप उन्हें रेफर कर सकते हैं। So to summarise, Silicea patient में बहुत एटीट्यूड होता है, लेकिन बावजूद इसके वो लोगों के बीच अपने आप को अनकंफर्टेबल महसूस करता है। पेशेंट अपना हर काम सही तरीके से करता है, लेकिन थोड़ा भी मेंटल वर्क करने पर वो थक जाता है। फिर भी पेशेंट बिना हार माने लगातार कोशिश करता रहता है। लेकिन जब लोग उसे टॉन्ट करते हैं, यानी शार्प और हर्टफुल ताने देते हैं, तो इससे पेशेंट डर जाता है।
पेशेंट को खुद का मजाक बनाया जाना भी अच्छा नहीं लगता और ऐसा होने पर उसे यही महसूस होता है कि उसके परिवार वाले उससे प्यार नहीं करते। फाइनली हताश और निराश होने पर पेशेंट पानी में डूबकर अपनी जान देने की कोशिश करता है। EGOTISM, self esteem, timidity about appearing in public, conscientious about trifles, dullness from mental exertion, perseverance, fear of pins, jesting, averse to, forsaken feeling, feels is not being loved by his parents, wife, friends, and suicidal disposition by drowning. तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये rubric और इसमें मौजूद SILICEA TERRA दवाई समझ आई होगी। मेरे सोराइनम वाले वीडियो के कमेंट्स सेक्शन में despair from itching of the skin इस rubric को एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है। ये rubric डॉक्टर केंट की रेपर्टरी में दिया गया है और इसमें सिर्फ सोराइनम दवाई दी गई है। तो इस वीडियो में मैं इस सवाल का जवाब दे रहा हूँ। Despair from itching of the skin. Despair इस शब्द का मतलब है निराशा, जिसमें इंसान भविष्य में कुछ भी अच्छा होने की उम्मीद पूरी तरह से छोड़ देता है। पेशेंट को यही लगता है कि आने वाले कल में उसकी इच्छा पूरी नहीं होगी या फिर सफलता की कोई उम्मीद नहीं है। इचिंग ये एक अनप्लेजेंट और इरिटेटिंग सेंसेशन होती है जिसके कारण पेशेंट खुजाने पर मजबूर हो जाता है। जब तक पेशेंट इस खुजली को शांत नहीं करता तब तक ये इचिंग उसे परेशान करती रहती है। इसे metaphorically समझें तो ऐसी स्ट्रॉन्ग डिज़ायर जो इंसान को एक्शन लेने पर मजबूर कर देती है उसे इचिंग कहा जाता है। तो despair from itching of the skin का लिटरल मीनिंग ये है कि जब सोराइनम पेशेंट को खुजली महसूस होती है और खुजाने के बावजूद उसे सुकून नहीं मिलता तब वो निराश हो जाता है। लेकिन इस rubric का मेटाफोरिकल मीनिंग ये है कि जब सोराइनम पेशेंट को कोई भी प्रॉब्लम इरिटेट करती है तब उसके मन में उस तकलीफ को दूर करने की स्ट्रॉन्ग इच्छा महसूस होती है। लेकिन जब कोशिश करने के बावजूद वो इस इरिटेटिंग प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाता है या उसे कंट्रोल नहीं कर पाता तब वो हताश होकर सारी उम्मीदें छोड़ देता है।
एग्जाम्पल, पेशेंट बोला, डॉक्टर मैं अपने बेटे की फिजूल खर्ची से तंग आ गया हूँ। उसकी हरकतें मुझे इतना परेशान करती हैं कि क्या बताऊँ। इसलिए मैंने उसे कई बार समझाया कि वो पैसे वेस्ट ना करे क्योंकि इससे मुझे तकलीफ होती है, लेकिन वो कमबख्त मानता ही नहीं है। अब तो मुझे लगता है कि मेरा नालायक बेटा कभी नहीं सुधरेगा। तो यहाँ बेटे का पैसे वेस्ट करना पेशेंट को इरिटेट करता है, इसलिए पेशेंट में इस इचिंग को दूर करने की स्ट्रांग इच्छा होती है। लेकिन बेटे को समझाने के बावजूद, यानी इचिंग को रिलीव करने की कोशिश करने पर भी जब पेशेंट का बेटा उसकी बात नहीं सुनता और अपनी मनमानी करता है, तब पेशेंट अपने बेटे के सुधरने की सारी उम्मीदें छोड़ देता है। अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो या HOMOEOPATHY से जुड़े आपके कोई भी सवाल हो या आप फीडबैक देना चाहें तो मुझे कमेंट्स में बताएं। मैं आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you For watching.